Hey guys and welcome back. तो ये हम लोग का MERN Stack का कोर्स चल रहा है जिसके अंदर हम लोग करंट में Express को पढ़ रहे हैं। हम लोगों ने ऑलरेडी अपने Express के अंदर लिसन को पढ़ रखा है। आज के हम लोग डेट के अंदर देखने वाले हैं कि हम लोग अपने use method का यूज़ कब करते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। अगर आप इस फ्री कोर्स को देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग अपने ऐप डॉट यूज़ के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है the app dot use method mount और put the specified middleware function at the specified path. यानी कि ये जो हम लोग का ऐप डॉट यूज़ है इसकी हेल्प से हम लोग माउंट कर पाते हैं अपने Middleware फंक्शन को। अब यहाँ पे ये एक नया वर्ड हम लोग के सामने आ रहा है Middleware. ये Middleware क्या होता है ज़रा इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है middleware in Express has the capability to access and interact with all incoming request, manipulate the response or perform other action before the request reaches its intended route. यानी कि हम लोग का जो ये Middleware होता है, Middleware बेसिकली हम लोग का एक समझ जाओ कि हम लोग का जो client है और जो हम लोग का server है, client क्या करता है, हम लोग के server के पास रिक्वेस्ट को सेंड करता है, server हम लोग के client पे रिस्पॉन्स को सेंड करता है। तो जब भी हम लोग का client हम लोग के server पे रिक्वेस्ट सेंड करेगा तो उससे पहले उस रिक्वेस्ट को हम लोग का Middleware एक्सेस करता है। तो सेम चीज़ देखो यहाँ पे वही लिखा हुआ है, middleware in Express JS have the capability to access and interact with all incoming request. यानी कि जितने भी रिक्वेस्ट आते हैं उन सबको वो एक्सेस कर लेता है हम लोग का Middleware. अगर इसको एक और एग्जांपल से हम लोग समझें तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये रहा हम लोग का एक client, ठीक। अब ये client क्या करता है, client हम लोग के H T T P request को सेंड करता है हम लोग के server पे। तो ये लोकल होस्ट 3000 हम लोग का एक server है। अब जितनी बार भी हम लोग का client यहाँ से ये H T T P request को सेंड करेगा तो उस H T T P request को सबसे पहले हम लोग का यहाँ पे ये जो Middleware है वो एक्सेस करेगा। चाहे जितने भी यहाँ से रिक्वेस्ट सेंड होंगे, चाहे जितने भी यहाँ से हम लोग के इस वाले लोकल होस्ट पे रिक्वेस्ट जाएंगे, सबसे पहले उसको हम लोग का Middleware एक्सेस करेगा। तो इसीलिए Middleware के अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि वो सारे इनकमिंग रिक्वेस्ट को एक्सेस करता है। तो जो हम लोग का ऐप डॉट यूज़ था उसकी हेल्प से हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग अपने इस Middleware को माउंट कर पाएंगे। यानी कि जब भी हम लोग अपने इस वाले server को हिट करेंगे किसी भी रिक्वेस्ट के लिए तो हम लोग का यहाँ से Middleware एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब इसके बारे में हम लोग ज़रा सा और देखते हैं कोड के अंदर कि कैसे हम लोग इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग को क्या करना होगा, हम लोगों ने ऑलरेडी देख रखा है कि हम लोग को अपने Express को रिक्वायर करना है, उसके बाद हम लोग को अपने Express को इनिशियलाइज करना है, हम लोग को एक पोर्ट क्रिएट करना है और यहाँ पे हम लोगों ने ऑलरेडी अपने पोर्ट को लिसन करने के लिए अपने ऐप डॉट लिसन का यूज़ करके रखा हुआ है, जिसके अंदर हम लोगों ने अपने पोर्ट को पास किया हुआ है।
अब यहाँ पे हम लोग को ऐप डॉट यूज़ का करना है यूज़, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ऐप डॉट यूज़ लिखेंगे और यहाँ पे जो हम लोग का कॉल बैक फंक्शन होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग के रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स को एक्सेस करता है। इसको हम लोग बाद में कवर करेंगे। और जो हम लोग का ऐप डॉट यूज़ का कॉल बैक फंक्शन है उसके अंदर हम लोग कॉन्सोल लॉग करा रहे हैं हेलो वर्ल्ड को। तो इसी सेम चीज़ को ज़रा हम लोग अपने कोड के अंदर लिख करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का पिछला कोड है जिसके अंदर हम लोगों ने अपने Express को रिक्वायर किया था, इनिशियलाइज़ किया था अपने ऐप को, उसके बाद अपने पोर्ट को क्रिएट करके ऐप डॉट लिसन के अंदर हम लोगों ने पोर्ट को पास किया था। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं ऐप डॉट यूज़ का यूज़ करूँगा जिसके अंदर हम लोग का कॉल बैक फंक्शन होगा जो कि हम लोग के बाय डिफ़ॉल्ट रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स को एक्सेस करता है। ठीक, अब इस कॉल बैक फंक्शन के अंदर मैं कॉन्सोल लॉग कराऊंगा हेलो वर्ल्ड। सेव करते हैं इसको। अभी कुछ भी नहीं दिखेगा आपको। मैं यहाँ पे आकर के अपने इंडेक्स डॉट जे एस को रन करता हूँ, index dot J S, enter press करते हैं। तो यहाँ पे देखो हम लोग का ये जो भी हम लोग का Express है वो हम लोग के 3000 पोर्ट पे लिसन करना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे हम लोग का आ रहा है Express listening at port 3000। अगर मैं अगेन अपने ब्राउज़र के अंदर आऊँ तो देखो अभी हम लोग का यहाँ पे this site can not be reach दिख रहा है, बट अभी ये करंट में हम लोग का रिफ्रेश हो रहा है। अभी ये हम लोग को वैसा शो होने लगेगा कि हम लोग का ये जो server का 3000 पोर्ट है ये हम लोग का एक्टिव हो गया है। तो ये हम लोग का अभी करंट में ऐसे लोडिंग लेता रहेगा। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आते हैं। तो देखो यहाँ पे हम लोग का 2 टाइम हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। मैं एक और बार क्या करता हूँ, मैं अपने अगेन ब्राउज़र के अंदर आता हूँ और अपने इस वाले यू आर एल को अपने न्यू टैब के अंदर ओपन करता हूँ। ठीक, जैसे ही देखो मैंने इसको न्यू टैब के अंदर ओपन किया, मैं वी एस कोड के अंदर आऊँ तो देखो हम लोग के तीसरी बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। यानी कि जितनी बार हम लोग अपने 3000 पोर्ट को हिट करेंगे उतने टाइम हम लोग का ये, क्योंकि हम लोग अपने पोर्ट को हिट कर रहे हैं तो एक तरह से हम लोग अपने ऐप डॉट यूज़ को हिट कर रहे हैं, अपने Middleware को हम लोग हिट कर रहे हैं। तो Middleware क्या करेगा, Middleware के अंदर जितनी भी कोड होगी वो हम लोग की एग्जीक्यूट होगी। अभी देखो हेलो वर्ल्ड हम लोग के 3 टाइम प्रिंट हुआ है। अगर मैं अगेन इसको कर दूँ दूसरे टैब के अंदर ओपन, तो ये क्या करेगा, अब अगेन हम लोग के लिए 4th time hello world print करेगा। अभी ये थोड़ा सा नेट का प्रॉब्लम है। अब हम लोग अपने मैनुअली भी अपने इसी वाले पोर्ट को हिट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को एक एक्सटेंशन इंस्टॉल करना होगा जो कि है हम लोग का थंडर क्लाइंट। तो आप सिंपल आना, इस वाले एक्सटेंशन को डाउनलोड कर लेना। देखो हम लोग के 4th time hello world यहाँ पे प्रिंट हो गया। आप इस वाले एक्सटेंशन को इंस्टॉल करना, ठीक। इसमें कोई भी लॉगिन नहीं करना है, तो हम लोग के डायरेक्टली अपने वी एस कोड के अंदर हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। अब वी एस कोड के अंदर आकर के यहाँ पे आपको थंडर क्लाइंट का एक आइकन मिलेगा जिस पे आप न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करना और यहाँ पे आकर के आपको सेम इस वाले यू आर एल को कॉपी करके पेस्ट करना है, ठीक। ये रहा हम लोग का यूआरएल जो कि हम लोग के इस 3000 पोर्ट पे चल रहा है। लोकल होस्ट यानी कि हम लोग अपने इस सिस्टम के थ्रू ही अपने server को क्रिएट किए हैं। अब यहाँ पे हम लोग गेट सेट पोस्ट कुछ भी कर सकते हैं, तो करंट में मैं इसको गेट पे ही लीव कर देता हूँ, ठीक। अब देखो जैसे ही मैं यहाँ पे सेंड रिक्वेस्ट करूँगा हम लोग का हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। यहाँ से हम लोग अगेन कैंसिल रिक्वेस्ट करते हैं, अगेन मैं सेंड रिक्वेस्ट करूँ, देखो अगेन हम लोग का हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा चेंज करते हैं। यहाँ पे कॉन्स्ट एक नंबर मैं क्रिएट करता हूँ जिसको मैं वन से इनिशलाइज करता हूँ, ठीक। अब यहाँ पे आकर के मैं अपने उस नंबर को प्रिंट कराऊँगा, नंबर को प्रिंट कराता हूँ और यहाँ से अपने नंबर को मैं प्लस प्लस कर देता हूँ, ठीक। सेव करते हैं इसको। अगेन हम लोग को अपने server को रिस्टार्ट करना होगा, तो सबसे पहले मैं इसको क्लियर करता हूँ, node index dot J S करता हूँ, ठीक। कांस्टेंट वेरिएबल है, सेव करते हैं। Again node index dot J S. तो यहाँ पे देखो हम लोग का express listening at port three thousand आ रहा है। यहाँ पे आता हूँ मैं, अगेन रिक्वेस्ट को सेंड करता हूँ, देखो हेलो वर्ल्ड हम लोग का वन आया। मैं यहाँ से कैंसिल रिक्वेस्ट करता हूँ, अगेन सेंड करता हूँ, देखो हेलो वर्ल्ड हम लोग का टू आ गया। यानी कि हम लोग अपने इस वाले पोर्ट पे, अपने इस वाले यूआरएल पे, अपने इस वाले एंड पॉइंट पे जितनी बार भी हिट करेंगे हम लोग का ये Middleware उतने टाइम एग्जीक्यूट होगा। अगर मैं यहाँ से आकर के इसको न्यू टैब के अंदर ओपन करूँ, अगेन अपने वी एस कोड के अंदर आऊँ, देखो हेलो वर्ल्ड हम लोग का थ्री आ गया। किसी भी टाइप का अगर मैं अपने इस three thousand slash A P I slash call end point पे आकर के अगेन इस पर भी अगर मैं सेंड करता हूँ तो देखो हेलो वर्ल्ड फोर आ रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग का जो एंड पॉइंट है, हम लोग का पोर्ट है, वो हम लोग के थ्री थाउजेंड से स्टार्ट हो रहा है। अगर मैंने इसको थ्री थाउजेंड टेन कर दिया तो अब ये हम लोग का एग्जीक्यूट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये पोर्ट हम लोग का करंट में एक्टिव नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग का क्लाइंट जितनी बार भी यहाँ से रिक्वेस्ट को सेंड कर रहा है, किसी भी टाइप के रिक्वेस्ट को हम लोग के इस थ्री थाउजेंड पोर्ट पे, तो उस रिक्वेस्ट को सबसे पहले हम लोग का Middleware एक्सेस कर रहा है और ऐप डॉट यूज़ क्या करता है, उस Middleware को माउंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इस वाले यूआरएल पे कोई भी अगर इसके आगे यूआरएल हम लोग क्रिएट कर दें, उसका रिक्वेस्ट सबसे पहले हम लोग का Middleware एक्सेस करेगा। इसीलिए लेट सपोज that कि मेरे पास एक फेसबुक क्रिएटेड है, फेसबुक का कोई अगर मैं वीडियो ओपन करता हूँ तो उस वीडियो को ओपन होने से पहले हम लोग का जो फेसबुक है वो हम लोग को लॉगिन पेज पे लेके चला जाता है। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग के यूआरएल पे हम लोग रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हैं अपने वीडियो को देखने के लिए, तो वो रिक्वेस्ट सबसे पहले Middleware के पास जा रहा है और Middleware चेक कर रहा है कि यूज़र लॉगिन है कि नहीं है। अगर नहीं है तो वो लॉगिन वाले पेज पे रीडायरेक्ट कर रहा है। तो ये सारा काम हम लोग अपने Middleware की हेल्प से करते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आ गया हो कि कैसे हम लोग ऐप डॉट यूज़ मेथड का यूज़ करते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.